नमस्का दोस्तों आपका स्वागत है टॉप टीच में और आज मैं आपको बताऊंगा की लिप्सोडियल डीसेंट किस तरीके से बनाते हैं तो चलिए सबसे पहले हम आटोगेड उपन कर लेंगे डीसेंट बनाने की दो मैथड हैं तो सबसे पहले मैं आपको सिंपल सी जो मैथड है वह बताऊंगा एक एक्जम्पल के थू बताऊंगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं अगर हमें किसी सेल का आईडी दिया गया है 980 ठीक है तो उसके लिए हम डीसेंट किस तरीके से बनाएंगे तो चलिए देखते हैं सबसे पहले 980 की लाइन बना देता हूँ मैं ठीक है अब Eclipse लेके 980 divided by 4 ठीक है तो यह आपकी जो डीसेंट है वह रेडी हो के लिए ठीक है यह आपकी फर्स्ट मेतर थी डीसेंट बनाने की और 2nd method में आपको बताता हूँ किस तरीके से बनाना है 2nd method से यह चैद अब इसएंट हरो है ठीक है यह हमारी फर्स्ट मेतर थी अब 2nd method में यह है कि आपको नकल रीडियस, ट्राउंड रीडियस, और हाइट और cell का जो id है वो आपको पता होना चाहिए ठीक है तो उसके लिए सबसे पहले तो उसके लिए मैं आपको हिंक दे देता हूँ कि यहां पर मैंने यह drawing बनाया हुआ है इसका जो id है ठीक है हमें id चाहिए plus crown radius चाहिए उसके height चाहिए और knuckle radius चाहिए ठीक है और इस sf तो होता ही है तो अभी सबसे पहले हमें जिस चीज की जरुरत पड़ेगी वो है id तो id हमारे पास available है 980 ठीक है उसके बाद हमें क्या बनाना है crown radius तो crown radius के लिए formula यह है id into 0.9 ठीक है तो सबसे पहले मैं line बना लेता हूँ lspace 980 ठीक है अब crown radius के लिए मैंने आपको बताया id 900c into 0.9 ठीक है यह हमारा आया knuckle radius 882 ठीक है तो सबसे पहले हम 882 का circle मारेंगे ठीक है उसके बाद हमें इसके height निकलनी है तो height तो id डिवाड़ बैए 4 होता है ठीक है तो हमने यहां पे 900c divide by 4 कर देते हैं divide by 4 ठीक है तो 245 वो यहां पे भी आ रहा है अब यहां पे भी आएगा अब हमें क्या करना है इसको move करना है नीची की तरफ ठीक है उसके बाद लाइन बना देना है इधर से एक लाइन बनाएंगे और इधर से एक लाइन बनाएंगे ठीक है उसके बाद हमें हमने crown radius crown radius के लिए तो circle बना दी अब knuckle radius के लिए हमें निकलना है तो उसके लिए formula है नकल radius जो होता है वो id into 0.17 होता है तो knuckle radius निकल लेंगे तो 290 sorry 980 into 0.17 280 into 0.17 तो यह हमारा आप हमें इतनी की फिलेट माननी पड़ेगी यहां पर तो फिलेट के लिए आपको क्या करना है f space यहां पर आप r select कर सकते हो directly भी और यहां से select करके भी आप कर सकते हो ठीक है अब हमें यहां पर यह चीज़ पेस्ट कर देनी है ठीक है और यह दो point select करना है फिर से मैं आपको बताता हूँ fillet यह point और यह point ठीक है enter मारेंगे यह point और यह point ठीक है और बाकी का जो portion है वो तुरिम कर देंगे ठीक है तो अब हमारे पास यह descent second type की जो descent है वो ready हो चुकी है first type की जो AND its कन अदर क्या फरक है मैं आपको बताऊंगा भी जो second type की descent है उसके हम radius माप सकते हैं और जो first type की descent थी हम radius है जो नहीं माप सकते हैं ठीक है इस को इस दो type की descent हम use करते हैं और इसका जो formula है वो आपको मैंने यहां पर लिखतिया है ठीक है? तो thank you for watching this video